vermey style अपनी दो रेस्पी स्यार करोंगी चिकन क्रेप्स और चीज चिकन बॉल मैं अपनों को सी यहाँ और नहीं भी 400 व मज़ेश खिन क्रेप्स एक बाओं बनते हैं यह बनाने भी बहुत ही इसी है तो इसके अंदर जिकन की फीलिंग होती है तो मैं आप लोगतों को एक अंदर से प्लेंसमा Shрост अज़ने के दिखाती जुम बहुत ही मज़ता है जिकन क्रेप शेला है तो आप लोग साद में आसकी सारी रषपी एक उस्ति आप टो ये डै but the mechanism of chicken Cheez ने के जीज़ बनाई है तो इसके जो रइसपि उस्ति जल्दि इसार है लिए खु़र्ट के सार्इजी सेस्ट आपनों के साथि है क्योंकि आप एक साथ कर दो तो पहले चीकन क्रिप्स की रास्पि नोисл REPT तो सबसे पहले हम लोगों जो चिकन क्रेप्स बनाना है उसके हम लोग डोब बना लेंगे तो इसके लिए हमें दो एक लेने हम लोगों ने और इसके अंदर जो मैंने डालना है वो है नमक डालना है तो अब लोग खास बेज़ा का इसमें नमक आड़ कर सकते हैं और इसके अल यह नहीं हम लोगों ने अछ shy aoो मैं अटर करों गीं प्लेन फॲोर होता है उसके अंदर में एड़ा करोंगी मैं आड़ करके और इसके बाद फैस्ट को इसके लिए मैंने उटकर नह जाना है तो छो यह उस हुसाब से ऐड़ करें ताक इसको चाहता है बनाना है तो यह देखे मैंने अच्छा सा पीर्ष बना लिया इसको तो इसमें अंदर कोई भी गुट्ली ना रहे हैं तो इस अच्छी आप लोग ने में 1,5 tablespoon. और एड मिड़ेज टालनी है 저희 तेल्ट ठीबल स्पून और हम इसमें हम वायड lonely . बलक पेपर ड़ेड़ करेंगे. ख़ेंगे तो इसकी अंदर और जीरह ऑड़ेड़ करेंगे. और दरकलाइसनका पेस्ट करना है । तो आप लोग जाए करना है तो मैं इसमें लैमन और अड़ कर रहे हूं तो इसको हम अच्छी से इसको मिक्स कर लेंगे इसको मिक्स करने के बाद इसको एक घंटे के लिए हम लोग मेरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे तो इन देखें हैं मैंने अच्छी से इसको मिक्स कर लिया है तो मैं अब इन दोनों चीज़ों को एक गेंटे के लिए छोड़ दूँगी तो उसके अलावा सबसे पहले अब हम लोग जो चिकन मैंने मेरिनेट किया हुआ था और उसको जो मैं फ्राइ कर लोगी तो सबसे पहले हम लोग इसमें ओयल बिल्कुल कम ओयल डालना है तो सबसे इसको फ्राइ करना है तो यह मैंने इसको फ्राइ कर रही हूं तो अब मैं इसको फ्राइ करकर निकाल लूँगी एक प्लेट में यह मैंने निकाल लिया है और इसके लावा अब मैं इसमें चिकन एड़ कर दूँगी जो मैंने मैरिनेट करने के लिए रखा हुआ था तो चि कच्छे से अपना हल्का सा पानी चोड़ दिया है आप अच्छे से ड्राये कर लेका फानी पानी मिश्मा noir की चिकन कम फ्रायर किया हुि इसके अंदर से अजस्ट हो जाए तो यह हमारा मिक्चर रेडी हो गया अब हम लोगों जो मेदे की रोटिया है वो हम लोग बना लेते हैं तो पहले इसने अच्छे से आप लोगों ने ग्रीज कर लेना है सारे फ्राइप पैन को तो आपने अब थोड़ा से मिक्चर लेके इसको दिर्मियान में एड़ करना है और ऐससे इसको पतली इसकी गुलाई में इसको आप लोगों ने शेफ दे लेनी है तक रोटी बन जाए तो यह बहुत ही एज़ी है बनानी है आप लोगों को शुरूर में दरा मुश्कल पेश इसके बंदें आप लिए निया के रोटी है 我गो आप लोगों को पतली से बनानी है तो यह जो चिकन कृब्स है इसकी जो मेधेवाली इसकी जो तिया है यह पतली ही अच्छे लगए बननी हुई तो एधिर मैंने अब इसको अच्छे से गुल से बना लिया तो अब हमें इसके जो फिलिंग है वो आप लोगों को दिखाती है उसके अंदर फिलिंग आप लोगों ने कैसे करनी है तो पहले हम लोग एक रोटी को अलादा प्लेट में रख लेंगे और उसके जो सेंटर में हम लोग जो हम लोग ने चिकन को फ्राई किया था शिमला मिट्च और प्यास साथ तो उसको सेंटर में इसके रख देंगे और हम लोगों इधर हम लोगों ने चैदर चीज लेनी है उसको मैंने क्रश किया हुआ है तो एक चमच भरके हम लोगों ने उसके उपड़ डाल देनी है तो चाहे आप अपनी मर्जिस साब से भी अब लोग इसको एड़ कर सकती है मैं इसके उपर डाल दिये तो अब उसको फॉल्ड कर लूँगे दोनों तरफ से और यह मैंने मेड़े का मिक्सर बना बनाय हुआ है यह इसके उपर लगा कि चारों तरफ से तो इसको मैं अच्छे से फॉल्ड कर लूँगी आप लोग देखें मैं कैसे फोल्ड कर रहे हूं है कि आप लोग को एक में आके दिखा देती हूं तो इसके बाद हम लोग इसको लाइट सा फ्राई पैन में ओएल डाल के इसको फ्राई करेंगे अब यह मेरा रेड़ी हो गया तो बाकी सब को भी मैं इस तरह बना लेती हूं तो फिर मैं आप लोगों को यह फ्राई करके भी दिखाती हूं आप लोगों दोनों सेट तरह कर लेना है यह मेंने सारे भलके से फ्राई कर लिया है बहुत ही इची शे वारिया है इनकी दिखिए बिल्कूल बहुत ही मज़े कि यह लगते हैं आप लोग जो ट्रै कीजगा और इसके बाद मेरी जो सेकंड रेस्पी है वो चिकन चीस बाल ह मैंने इसके लिए चिकन लिया है आदा किलो कीमा करवाया है इसके मैंने हरी प्याज और मिरिच और प्याज को मैंने चॉप करके डाल दिया है और इसके अऊंदर स्पैसे तिया टॉन का और यहांगे से मिक्स कर लेंगे क्लोडें है अफोरी को दॉत नोन इसाओ में आओंक्यों मेक्स कर लेंगे मैं बाल्स बना लोगी और जब इसके माल्स ही भनाने तो इसके अंदर excluding andere चीजा करें है को एसी करें तो ऐसे ऐसे भरके पर लोगों ने स्मेड करें और इसका बाल्स ही यूए के हैज तो उसकर रहाऊ करें जबल्स ने । इस तरह आंडे घ्ला अपर रखी करना पूल्स हैं तो यह देखे मैंने सारी बॉल्स रैडी कर ली हैं तो अब मैं इसको फ्राइ करती हूं तो इसको फ्राइ करने के लिए पहले बॉल उठा कि हम लोग अच्छे से ब्रैट क्रम्स लगाएंगे और इसके बाद इसको अंडे में अच्छे से डिप कर लेना है डिप करने के बाद आपर से क्रामिए लाएंगे यह देखें तो आब हम इसको फ्राइब कर लेंगे सब को यह बहुत ही माज़े कर लिद Super जानके लेगे दिखाने हैं वह लेख्ते हैं तो मैंने सारे बिल्कुल फ्राइब कर ली है मेरे और अफतारी काट हम भी और जो प्रेट बालू लिए मैंने करना तो कोड़ करना था इसलिए मैं योगर्ट अट कर रही हुआ था इसे बहुत ही क्रीपसी शे मज़े के प्रेगा पूड़े हैं और हैरा इसके लावा मैंने उसके बाल मिर्च डान झाट किया चाहिए तो हल्दी भी हल्कि से आड़ कर हैं तो आब एक सो मिक्सर बनाके में इसके पकॉड़े बना लेती हूं यह मैंने मिक्सर राड़ी करनें को आप अब मैं इसके फ्राओ कर लूँगी अफ्तारी में अगर पकॉड़े नहां तो अफ्तारी का बिल्कूल भीमजानी आ Awography में अगोस्त 1 मेरे व्लोग पसंद आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को बज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकें तो जी इदर से मेरे चिकन ग्रेप्स भी त्यार हो गए है और चिकन बाल्स भी रैडि हो गई है प्रकोडी भी मैंने रैडि कर लिया है तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें अलाफीज